पहली बात यह है कि पिछले चुनावाँ में भारती जन्ता पार्टे ने जो वादा किया था वो पूरा किया नहीं और आम जन्ता है वो ठगावा मसुस किया कि अभी जो हम लोगों ने जो बात कही है कि जो आपको 350 रुपया की वरकर सुदेंगे फिर 200 इनुट तक कि बिजली बिल मुपत रहेगा दो हजार जो ग्रहनी है उसको प्रतिमा देने के बाद और पांच लाख लोगों को रोजगार देने के बाद और सबसे वेड़ी बात यह CAA लागों ने वह जो यहां चासाम के लोगों की भावना है तो यह चार-पांच-पांच मुद्दे जो है उसके गारेंटी के रूप में हम लोग दे रहें और जैसे हम 36 गड़ में हमने लागो किया है जो राहूल गांदी जी वहां जो आदे किया उसे लागो किया उसी प्रकार से यहां भी हम उसे लागो करेंगे लोगों की विश्वास जगा भारती जनता पार्टी से मोभंग हुआ और कांग्रेस प्रती युश्वास जगा है और यही कारण से कि आपार आसाम में कांग्रेस के इस्टिती बहुत मजबूत ही जैसे पहले हुआ करता है जो फोकस है कांग्रेस का पर्टिकलर आपर आसाम में वो है जो चाय के बगीचों में जो लोग काम करते हैं और इनके पूरवज कभी 36 गड़ अपने पहचान आदमी छोड़ता नहीं है और वो वो कनेक्ट करता है जब अपन उनकी भासा में अपनी भासा में मैं जब बात करता हूं तो यहां जो लोग रह रहे हैं तो निश्य तरुप से कनेक्ट होते ही है